Welcome back to notice job twenty में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए न्यूज़ जॉब का नोटिफिकेशन लेकर आया हूँ। आज जो जॉब आया हुआ है ECHS के तरफ से आया हुआ है, मेरठ में ये वैकेंसी निकली है। ये इस फॉर्म का अंतिम तिथि 28 मई को दिया गया हुआ है। इसमें आप लोगों को सहायक एवं चपरासी, क्लर्क, ड्राइवर, सफाई कर्मी के पदों पर भर्ती लिया जाएगा। आप लोगों को योग्यता आप लोगों को आठवीं से लेकर डिप्लोमा पास तक होनी चाहिए। पुरुष एवं महिला दोनों भर सकते हैं। फॉर्म ऑफलाइन माध्यम से, फॉर्म निःशुल्क है। टोटल आप लोगों को 10 पदों पर भर्ती लिया जाएगा। चपरासी में देखिए आप लोगों को 18 से 55 वर्ष आयु है, 16,800 मासिक वेतन दिया जाएगा। आठवीं पास होनी चाहिए। सफाई वाले में आप लोगों को सेम प्रोसेस दिया गया हुआ। महिला अटेंडेंट्स का सेम प्रोसेस है। ड्राइवर में आप लोगों को वेतन में बढ़ोतरी की है जो 19,700 से। आठवीं पास तथा ड्राइविंग लाइसेंस होनी चाहिए। क्लर्क में आप लोगों को सेम प्रोसेस है, ग्रेजुएशन पास होनी चाहिए तथा कंप्यूटर में डिप्लोमा होनी चाहिए। नर्सिंग के लिए, नर्सिंग असिस्टेंट के लिए आप लोगों को अट्ठाईस हज़ार से एक सौ मासिक वेतन दिया जाएगा। जी एन एम डिप्लोमा होनी चाहिए आप लोगों को। लैब तकनीक सहायक के लिए अट्ठाईस हज़ार एक सौ मासिक वेतन दिया जाएगा तथा आप लोगों को योग्यता डी एम एल टी पास होनी चाहिए। आयु की सीमा अंतिम तिथि के अनुसार लिया जाएगा। आवेदन भेजने का पता देखिए दे दिया गया हुआ है। यूपी का ये पड़ता है, उत्तर प्रदेश में। आवेदन के साथ क्या क्या आप लोगों को डॉक्यूमेंट भेजनी है, चलिए मैं आप लोगों को बतला देता हूँ। पहला में सर्टिफिकेट है, जन्म प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र, सी एम ओ या ए सी एम ओ द्वारा जारी मेडिकल सर्टिफिकेट होनी चाहिए, भूतपूर्व सैनिक होने से संबंधित प्रमाण पत्र होनी चाहिए, दो पासपोर्ट आकार के फोटो होनी चाहिए। तथा अपना जाति वर्ग अवश्य लिख दीजिएगा। आवेदन के सभी कॉलम स्पष्ट रूप से अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में भरिएगा। आवेदन वाले कॉलम में आप लोगों को कोई भी कटिंग या ओवरराइटिंग नहीं होनी चाहिए। उपयुक्त पदों के लिए चयन के लिए भूतपूर्व सैनिक को दिया जाएगा, पहले बुलाया जाएगा। अगर भूतपूर्व सैनिक नहीं आ पाते हैं तो सिविलियन को बुलाया जाएगा। पद देखिए, पद में संविदा आधार से वर्तमान केवल 11 से 12 महीने के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर ये लिया जा रहा। भूतपूर्व सैनिक को 12 महीने के लिए तथा सिविलियन को 11 महीनों के लिए। उपयुक्त पदों की नियुक्ति के लिए साक्षात्कार 10 जून को प्राप्त 10 बजे से 3 बजे तक आयोजित किया जाएगा। ये बता दिया गया है आप लोगों को कि एग्ज़ाम कब लिया जाएगा, 10 जून को आप लोगों को एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। साक्षात्कार के लिए आते समय आप लोगों को आवेदन के सभी डॉक्यूमेंट, मेडिकल सर्टिफिकेट, प्रमाण पत्र, पासपोर्ट आकार के दो फोटो भी ले लीजिएगा और अपना सारा डॉक्यूमेंट ले लीजिएगा। इसमें आप वहां जाते हैं तो आपको कोई भी डीए या टीए नहीं दिया जाएगा। नर्सिंग सहायक के पदों के लिए मेरठ एवं बागपत ड्राइवर के पदों के लिए मेरठ मुजफ्फरनगर में, क्लर्क के लिए केवल बागपत में, महिला अटेंडेंट को पदों के लिए मेरठ बिजनौर में तथा शेष अन्य पदों के लिए मेरठ में बहाली लिया जाएगा। और इसमें इतना ही दिया गया हुआ। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा।